हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने ही चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री में दोस्तों चैप्टर नाइन में आज दोस्तों प्रभावकारी परमाणु संख्या के बारे में चर्चा करेंगे। इसका इंग्लिश नाम होता है दोस्तों effective atomic number. कभी कभी क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है EAN क्या है, उदाहरण सहित समझाइए। EAN effective atomic number, ठीक है। तो पहले परिभाषा समझेंगे दोस्तों, फिर विभिन्न प्रकार के यौगिकों का हम effective atomic number निकालेंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन सीधा पूछा जाएगा, कोई भी एक उपसहसंयोजी यौगिक दे देगा और पूछेगा दोस्तों इसका EAN number मतलब effective atomic number आपको बताना रहेगा, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं EAN number क्या है। उपसहसंयोजक यौगिक के केंद्रीय धातु परमाणु या आयन में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा बंध के बनने से प्राप्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या के योग को प्रभावकारी परमाणु संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? उपसहसंयोजक यौगिक। आपके पास कोई भी उपसहसंयोजक यौगिक है, केंद्रीय धातु परमाणु या आयन में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या, मतलब केंद्रीय धातु परमाणु के पास कितने इलेक्ट्रॉन है और दोस्तों उसके बंध बनने से प्राप्त इलेक्ट्रॉन की संख्या, हम मतलब कोई दूसरा आपके पास लिगेंड आकर जुड़ा हुआ है और उसे बंध बना रहा है, तब उससे कुल कितने इलेक्ट्रॉन प्राप्त हुए, उन दोनों का योग दोस्तों प्रभावकारी परमाणु संख्या है। मतलब उस पूरे उपसहसंयोजी यौगिक में कितने प्रभावकारी परमाणु हैं, तो दोस्तों केंद्रीय धातु परमाणु पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन और दोस्तों जितने इलेक्ट्रॉन उसको प्राप्त होते हैं उन दोनों का योग दोस्तों प्रभावकारी परमाणु संख्या कहलाती है, effective atomic number कहलाती है। क्लियर चीजें समझ गए दोस्तों कि कितना प्रभावकारी, प्रभावकारी मतलब कितना उसके पास इलेक्ट्रॉन है और कितना उसको प्राप्त हुआ, उन दोनों का योग दोस्तों कहलाता है प्रभावकारी परमाणु संख्या। क्लियर दोस्तों, चीजें समझ गए ना कि कितना उसके पास है और कितना उसको मिल रहा है, इन दोनों का योग दोस्तों है ना प्रभावकारी परमाणु संख्या कहलाता है। इसका फार्मूला होता है दोस्तों E N effective atomic number बराबर केंद्रीय धातु परमाणु की संख्या, मतलब केंद्रीय धातु परमाणु के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं, आयन बनने से कम हुई इलेक्ट्रॉन, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन कुल मिलाकर दोस्तों उसकी संयोजकता, याद रखिएगा ऑक्सीकरण संख्या निकालेंगे वही कहलाएगा दोस्तों आयन बनने से कम हुई इलेक्ट्रॉन, ठीक है। लिगेंडों द्वारा उपसहसंयोजक बंध बनाने से प्राप्त हुई इलेक्ट्रॉन, मतलब दोस्तों कोई लिगेंड कितने इलेक्ट्रॉन युग्म दे रहा है, एक इलेक्ट्रॉन युग्म दे रहा मतलब दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन युग्म दे रहा दोस्तों मतलब चार इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन युग्म दे रहा मतलब छह इलेक्ट्रॉन, तो उसको अपन क्या करेंगे, ऐड करेंगे। क्लियर है ना। तो केंद्रीय धातु परमाणु की संख्या, केंद्रीय धातु परमाणु के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, साथ में दोस्तों उसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी है तो माइनस करनी है, और लिगेंड द्वारा कितने इलेक्ट्रॉन दिए जा रहे हैं उसको प्लस करनी है, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, कोई भी एक यौगिक उठाते हैं दोस्तों, जैसे आपका है दोस्तों कापर केंद्रीय धातु, इसमें सीएन दोस्तों कितने जुड़े हुए हैं? चार जुड़े हुए हैं और दोस्तों थ्री निगेटिव है। देखिए इसका आपको प्रभावकारी नंबर निकालना है, तो कैसे निकालेंगे दोस्तों? कापर का परमाणु क्रमांक मतलब उनतीस इलेक्ट्रॉन होते हैं और माइनस करना इसकी ऑक्सीकरण संख्या दोस्तों होगी माइनस वन। कैसे होगी मैं अभी समझा रहा हूं। और लिगेंड चार है और एक लिगेंड दोस्तों दो इलेक्ट्रॉन देते हैं तो चार लिगेंड टोटल देंगे आठ इलेक्ट्रॉन। दोस्तों कुल मिलाकर एक घटाएंगे तो अट्ठाईस और अट्ठाईस में आठ जोड़ेंगे दोस्तों तो छत्तीस हो जाएगा। ठीक है ना दोस्तों, छत्तीस दोस्तों जो क्रिप्टॉन के लगभग बराबर है। तो यहां पर आप क्रिप्टॉन लिख सकते हैं क्योंकि छत्तीस दोस्तों क्रिप्टॉन के बराबर होता है, है ना, इसलिए क्रिप्टॉन लिख सकते हैं। अब इसका आपको ऑक्सीकरण कैसे निकालना है, तो कॉपर है दोस्तों उसको एक्स लिखते हैं, सी एन वन निगेटिव होती है, चार है तो माइनस चार, जो भी आयन होता है उसको बाद में लिखते हैं। अब दोस्तों इसको पक्षांतर करेंगे तो चार माइनस तीन बराबर एक, इस तरह से इसके ऑक्सीकरण संख्या आप निकाल सकते हैं। क्लियर। चलिए दोस्तों कोई दूसरा यौगिक लेते हैं। आपके पास केंद्रीय धातु परमाणु आयरन है और उसमें साइनाइड समूह के छह अणु जुड़े हुए हैं। ठीक है, और दोस्तों फोर निगेटिव है, है ना। इसके दोस्तों आपको EAN नंबर निकालनी है। क्या निकालनी है दोस्तों? EAN। चलिए तो आयरन का कितना होता है दोस्तों? छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। आयरन का होता है ट्वेंटी सिक्स। इसका दोस्तों यदि मैं निकालूंगा आईपीसी, सॉरी ऑक्सीकरण संख्या तो चार में छह मतलब दो, दो होगा दोस्तों। मैं भी निकाल के बता दूंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है कि सर कैसे आ गया। अब इसमें कितने केंद्रीय धातु परमाणु के साथ कितने लिगेंड जुड़े हैं दोस्तों? तो छह लिगेंड जुड़े हैं और एक लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन देता है, मतलब एक युग्म में देता है, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन देंगे? तो छह दूनी बारह इलेक्ट्रॉन देंगे। छब्बीस में दो घटाएंगे चौबीस आएगा और चौबीस में बारह जोड़ेंगे छत्तीस आएगा। क्रिप्टॉन का होता है परमाणु क्रमांक छत्तीस, तो छत्तीस के बराबर। इसका ऑक्सीकरण संख्या एक्स हो जाएगा आयरन का। साइनाइड वन निगेटिव होता है तो माइनस सिक्स हो जाएगा और जो भी आयन है उसको बाद में लिखा जाता है। ये दोस्तों माइनस सिक्स है ना, उधर जाकर प्लस हो जाएगा और घटाएंगे तो दो आएगा, तो ऑक्सीकरण संख्या क्या हो जाएगी? दो हो जाएगी। क्लियर दोस्तों, इस प्रकार से निकाल सकते हैं आप। और एक दो अपन चर्चा कर लेते हैं ताकि क्लियर हो जाए आपको effective atomic number. कोबाल्ट है केंद्रीय धातु परमाणु, इसके साथ जुड़ा दोस्तों अमोनिया के तीन अणु, छह अणु जुड़े हुए हैं। ठीक है, अमोनिया के छह अणु जुड़े हुए हैं और दोस्तों आयन के रूप में है थ्री पॉजिटिव।
अब दोस्तों इसका ऑक्सीकरण संख्या कितना होगा? अमोनिया उदासीन थ्री पॉजिटिव तो इसका थ्री ही होगा, ठीक है। अब आपको बताना है दोस्तों कोबाल्ट का परमाणु क्रमांक कितना होता है, तो iron cobalt nickel copper zinc twenty seven होता है दोस्तों आयरन का। यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या माइनस तीन होगी और लिगेंड दोस्तों छह जुड़े हैं, मतलब कितने इलेक्ट्रॉनिक देंगे? बारह देंगे, छह दूनी बारह हो गए, तीन जो घटेगा दोस्तों तो चौबीस और चौबीस बारह कितना हो गया? छत्तीस, ये भी क्रिप्टॉन के लगभग बराबर हो रहा है। क्लियर दोस्तों, चीजें समझ में आ रही? मैं कहना क्या चाहता हूं कि प्रभावकारी एटॉमिक नंबर कैसे निकाला जाता है, ठीक है। चलिए और देखते हैं, आपके पास निकिल है और कार्बोनिल समूह जुड़े हुए चार, इसमें दोस्तों कोई आयन नहीं है, तो आपको पता होगा ये कार्बोनिल उदासीन होता है। निकिल का परमाणु क्रमांक कितना होता है दोस्तों, तो कोबाल्ट के बाद निकिल आता है तो ट्वेंटी एट होता है। और दोस्तों इसके साथ कोई भी आपके पास ऑक्सीकरण संख्या नहीं हो सकती तो जीरो हो जाएगा। प्लस दोस्तों कार्बोनिल कितने जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पर चार कार्बोनिल और एक दोस्तों लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन देता है तो चार कितने देंगे? आठ। कुल मिलाकर दोस्तों कितना हो जाएगा? अट्ठाईस दोस्तों और आठ छत्तीस, हर एक के छत्तीस आ रहे हैं, कोई जरूरी नहीं कि छत्तीस ही आएंगे, अलग भी आ सकता है। चलिए अब दूसरा देखते हैं दोस्तों, आपके पास प्लेटिनम जुड़ा हुआ है, कितने हो गए? चार मैंने बता दिया। देखिए प्लेटिनम है दोस्तों केंद्रीय धातु परमाणु, अमोनिया के छह अणु जुड़े हुए हैं, एन एच थ्री का होल सिक्स और दोस्तों फोर पॉजिटिव है। तो चलिए बताइए दोस्तों प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? यहाँ पर पैलेडियम कर दीजिए आप, पैलेडियम, ठीक है। पैलेडियम दोस्तों बताना है आपको, तो पीडी है दोस्तों, पैलेडियम का परमाणु क्रमांक होता है छियालीस, याद रखिएगा छियालीस। दोस्तों एन एस थ्री उदासीन है, फोर पॉजिटिव मतलब ऑक्सीकरण संख्या चार ही होगा, और इसमें कितने लिगेंड जुड़े हुए छह, और एक लिगेंड दो देता है तो छह दूनी बारह हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों छियालीस में चार घटाएंगे बयालीस, बयालीस में बारह जोड़ेंगे तो चौवन, चौवन दोस्तों किसका होता है? जेनान का होता है, तो जेनान के लगभग बराबर हो गया। तो ये सारी चीज दोस्तों आपसे बन जाने चाहिए, है ना। चलिए एक और देखते हैं, आपके पास पैलेडियम ही है और इसके साथ जुड़ा हुआ है क्लोरीन के चार अणु, क्लोरीन के चार अणु दोस्तों, और निगेटिव आयन के रूप में टू निगेटिव है। तो दोस्तों इसका ऑक्सीकरण संख्या टू होगा, फोर है दोस्तों माइनस टू, ये आपका हो जाएगा कितना, तो टू आएगा दोस्तों। आप निकाल सकते हैं यार, है ना। कैसे निकालना, पैलेडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है छियालीस, ऑक्सीकरण संख्या टू और चार जुड़े दोस्तों तो चार दूनी आठ देंगे, ठीक है। छियालीस में दो घटाएंगे कितना आएगा चौवालीस, और चौवालीस में आठ जोड़ेंगे तो बावन आ जाएगा, है ना। तो इस प्रकार दोस्तों आपसे बन जाने चाहिए, है ना, किस प्रकार से अपन को निकालना है क्या।
प्रभावकारी एटॉमिक नंबर। चलिए एक आध और देखते हैं दोस्तों। जैसे आपके पास है प्लेटिनम, है ना, और दोस्तों प्लेटिनम के साथ जुड़े हुए हैं अमोनियम के, मतलब सॉरी दोस्तों अमोनिया का चार अणु और आयन के रूप में टू पॉजिटिव। तो फटाफट करिए, प्लेटिनम को होता है सेवेंटी एट, यहाँ पर उदासीन है, ये ऑक्सीकरण संख्या दो ही आएगा। और दोस्तों चार यहाँ पर अमोनिया जुड़े हुए हैं तो चार दूनी आठ इलेक्ट्रॉन दिए जाएंगे। दो घटा दें दोस्तों तो कितना आएगा छिहत्तर, छिहत्तर में आठ जोड़ देंगे तो आ जाएगा चौरासी। क्लियर दोस्तों? तो इस प्रकार से कई सारे आप निकाल सकते हैं आसान तरीके से। और ऑब्जेक्टिव टाइप में सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसका EAN number क्या होगा, effective atomic number क्या होगा। तो ठीक है दोस्तों, तो फिर आज के लिए इतना ही। Effective atomic number आशा करता हूं आप लोग समझ गए होंगे और इसको दोस्तों परिभाषा आप लिख लें, स्क्रीनशॉट कर लें ताकि आप लोग विधिवत तैयारी कर सकें। तो चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे इसी प्रकार के नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।